दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच एक जुलाई से टेस्ट मैच खेले जाना है और यह मुकाबला टीम इंडिया के पिछले इंग्लैंड दौरे पर ही खेले जाना था, लेकिन तब चार मैचों के बाद कोरोना आउटब्रेक हो गया था और मुकाबले को स्थगित कर दिया था। दोस्तों, भले ही मैच करीब दस महीने की देरी से हो रहा है, लेकिन इसकी अहमियत अभी भी उतनी है जितनी इंग्लैंड की पिछली गर्मियों में थी। दोस्तों, टीम इंडिया के लिए तो इसकी वैल्यू और भी ज़्यादा है। तो आइए जानते हैं इस मैच के बारे में। दोस्तों, अगर भारतीय टीम यह टेस्ट मैच जीत जाती है तो सीरीज भी तीन एक से अपने नाम कर लेगी और पंद्रह साल बाद भारतीय टीम इंग्लैंड की धरती पर टेस्ट सीरीज जीतेगी, क्योंकि भारत ने आखिरी बार दो हज़ार सात में राहुल द्रविड़ की कप्तानी में इंग्लैंड में सीरीज जीतने में कामयाबी हासिल की थी। दोस्तों 2011, 2014 और 2018 में खेली गई सीरीज में भारत को बुरी तरह हार का सामना करना पड़ा था। वही बात करें बर्मिंघम की, तो बर्मिंघम में हार की स्थिति में भी भारत के पास एक तसल्ली वाली बात यह होगी कि भारत के पास अब भी सीरीज दो दो से ड्रा करने का मौका भी हो सकता है। फिर कहानी यह बनेगी कि पंद्रह साल में पहली बार भारत ने इंग्लैंड को उसके घर में सीरीज जीतने नहीं दिया। दोस्तों, वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के पहले सीजन में टीम इंडिया फाइनल तक पहुंची थी, जहां उसे न्यूजीलैंड से हार का सामना करना पड़ा था।